नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रामलाल धाकड़, आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम 17 और 18 अक्टूबर के मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। मध्य प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से मौसम पूर्ण रूप से शुष्क बना हुआ है, लेकिन अब मध्य प्रदेश का मौसम भी करवट लेने लग गया है। इस समय पर बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में निम्न दबाव के क्षेत्र बने हुए हैं, जिसके कारण अब मध्य प्रदेश के मौसम में भी परिवर्तन देखा जा रहा है। 17 और 18 अक्टूबर को मध्य प्रदेश के कुछ जिलों में हल्की से मध्यम बारिश तो कुछ जिलों में बारिश से अति भारी बारिश की संभावनाएं बन रही हैं। तो वीडियो में हम आगे विस्तार से बात करेंगे कि 17 और 18 अक्टूबर को मध्य प्रदेश के कौन कौन से जिलों में बारिश होगी और कौन कौन से जिलों में मौसम शुष्क बना रहेगा। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आए घंटे के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। और किसान भाइयों, आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। दोस्तों, पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के जबलपुर, कटनी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, बालाघाट और डिंडोरी इन जिलों में कुछ स्थानों पर वर्षा दर्ज की गई है और पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश में सर्वाधिक तापमान 38 डिग्री सेल्सियस नौगांव में और सबसे कम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस रायसेन में दर्ज किया गया। अब अगर 17 और 18 अक्टूबर के मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो इन दो दिनों में जबलपुर, कटनी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, बालाघाट, डिंडोरी, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, होशंगाबाद, बैतूल, हरदा और बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन व बड़वानी जिले में कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम बौछारें तो कुछ स्थानों में गरज व चमक के साथ बारिश से अति भारी बारिश की संभावनाएं बन रही हैं। इसके अलावा रीवा, सिंगरौली, सीधी, सतना, सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी और भोपाल, इंदौर, ग्वालियर और चंबल संभागों के जिलों में और अलीराजपुर, झाबुआ, धार व इंदौर जिले में कहीं कहीं पर बारिश हो सकती है। कहने का मतलब यह है कि 17 और 18 अक्टूबर को पूरे मध्य प्रदेश में बारिश की संभावनाएं बन रही हैं। कुछ क्षेत्रों में बारिश की इंटेंसिटी कम रहेगी तो कुछ क्षेत्रों में बारिश की इंटेंसिटी ज़्यादा रहेगी, लेकिन लगभग सभी जिलों में बारिश जरूर होगी। तो दोस्तों, यह थी मध्य प्रदेश वेदर रिपोर्ट। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।